हेलो एवरिवान आज हम इस वीडियो में कंपेर चेंट करेंगे रियल्मी 8S 5G में और रियल्मी X7 Max में और देखते हैं कि दोनों में से बेस्ट फोन कौन सा है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात करते हैं डिस्पले से तो रियल्मी 8S की है डिस्पले 6.5 इंच की रेजलेशन 1080 x 24 पिक्सल और सक्रीन IPS LCD डिस्पले और रियल्मी X7 Max की डिस्पले 6.5 43 इंच की रेजलेशन 1080 x 24 पिक्सल और सक्रीन सूपर एमोलेड डिस्पले और आप और रियल्मी 8S में 19Hz का refresh rate मिलता है और रियल्मी X7 Max में ही 120Hz का और दोनों पॉनों में आपको पंचोल कैमरा मिलता है बात के लिएते ही प्रोसेसर की तो रियल्मी 8S का ही बात कते हैं बैके में की तो दोनों का स्थीम है दोनों का ट्रिपल है दोनों का जो में केमरा है सक्थी फोर मिसल का फिर एट का फिर टूपा और दोनों पॉनों का फरंट के में सेम ही 16 मिसल का मिल जाता है पंचोल केमरा के साथ मिलता है बात की जाए बैटरी की तो रियल्मी 8S में ही 5000 इमिज की और Realme X7 Max में है 4500 इमिज की और दोनों कोने की बैट टैप्स गोनेबल है आप दोने के बैट को निकान ने सकते और Realme 8S में चारजर है 33W का Realme X7 Max में है 50W का दोनों में टैप्स का स्पोट है दोनों में आपको फिंगापीन सेंसर और फिर इस लोग में मिल जाता है दोनों की है वारेंटी एक साल की और कॉनिक्टिविटी है दोनों में 5G की बात की जार एम की तो Realme 8S में है 6GB और ARGB की मेमोरी 108 भी की और Realme X7 Max में है 6GB ARGB और 12 भी की और दोनों ही फोनों में आपको Android 11 मिलता है बात कर लेते हैं प्राइस की तो Realme 8S का ही 17,999 रपी और Realme X7 Max का ही 23,999 रपी तो फिर आपको दोनों फोनों में सी कौन सा फोन पसंदाया कौन बॉक्स में जोरू बताना